चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी दबा लीजिए, जिससे आपको समय पर अपडेट मिलते रहें। तो स्वागत है आपके अपने ही चैनल Massab ki Pathshala में। देखिए, जनपद चित्रकूट के पहाड़ी ब्लॉक में ये दो परीक्षा आयोजित हुई हैं, जिसमें पहली परीक्षा करनी थी प्राथमिक और कम्पोजिट विद्यालय के शिक्षकों को, और दूसरी परीक्षा करनी थी प्राथमिक कम्पोजिट विद्यालय और उच्च प्राथमिक के विद्यालय को। तो अगर आपने पहला वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो उसमें जाके आप पहला वीडियो देख लीजिए, उसमें क्या प्रश्न पूछे गए हैं वो आपको सारे मिल जाएंगे। अब हम देखते हैं कि दूसरे भाग में जो सभी प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालय के शिक्षकों को करनी थी, उसमें क्या प्रश्न पूछे गए और उनके क्या उत्तर हैं। और इसके साथ ही सभी जनपद के लोग तैयार कर लें, आपके जनपद में भी कभी भी परीक्षा हो सकती है और आपसे इससे रिलेटेड ही क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं या यही क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो बिना देर किए हुए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या पूछा। ऐसे छात्र जो कक्षा स्तर अनुसार अवधारणा व कौशलों को सीखने में कठिनाई महसूस करते हैं, उनकी मदद के उद्देश्य से विकसित किया गया मॉड्यूल है। तो वो कौन सा मॉड्यूल है? तो वो है ध्यानाकर्षण। शिक्षण प्रक्रिया होनी चाहिए, कैसी होनी चाहिए? लचीली। गतिविधि निर्माण के तरीके सीखने के लिए किस मॉड्यूल का उपयोग किया जा सकता है? तो उसके लिए है शिक्षण संग्रह। सुनियोजित कक्षा व्यवस्था के फायदे हैं। क्या फायदे हैं? शिक्षक प्रत्येक बच्चे को कार्य के दौरान मदद करने में समर्थ होता है। हर बच्चे को सीखने का पर्याप्त अवसर मिलता है। शिक्षक के लिए शिक्षण कार्य सहज हो जाता है। तो उपरोक्त सभी सही है इसमें। ध्यानाकर्षण मॉड्यूल विशेष रूप से विकसित किया गया है। किस लिए विकसित किया गया? कक्षानुरूप संप्राप्ति स्तर से पिछड़े बच्चों के लिए। पहला ऑप्शन सही है इसका। शिक्षण योजना के प्रारूप में कौन सा बिंदु शामिल नहीं है? तो सीखने सिखाने की सामग्री शामिल है, लर्निंग आउटकम शामिल है, विशिष्ट उद्देश्य शामिल नहीं है। भाषा के लिए विकसित आधारशिला संदर्शिकाओं की संख्या है। तो जो भाषा के लिए आधारशिला संदर्शिका विकसित की गई हैं वो कक्षा एक, दो व तीन के लिए की गई हैं, तो संख्या हो गई इसकी तीन। उपचारात्मक शिक्षण से संबंधित मॉड्यूल है, तो वो है ध्यानाकर्षण।
आधारशिला संदर्शिकाओं का निर्माण किया गया है तो आधारशिला संदर्शिकाओं का निर्माण किया गया कक्षा एक, दो, तीन के लिए, भाषा और गणित की, मतलब छह संदर्शिकाओं का तैयार किया गया है। सहज पुस्तिकाओं का निर्माण किया गया है तो सहज कक्षा एक, दो, तीन के लिए कहानी की पुस्तकें हैं, तो पहला ऑप्शन इसमें सही है। परिवेशी अध्ययन शिक्षण का उद्देश्य है तो परिवेश को समझना और उससे अपना संबंध समझ पाना, पहला ऑप्शन सही है इसमें। शिक्षक प्रदर्शन मानक के सूचकों के कितने स्तर हैं? तो वो चार स्तर हैं, ए, बी, सी और डी। शुरुआती कक्षाओं में बच्चों से संवाद करने के लिए कारगर है तो सामग्री आधारित गतिविधि। अगर कोई सामग्री नहीं होगी, मूर्त रूप में अगर हम उनको चीज़ें नहीं दिखाएंगे तो वो नहीं सीख पाएंगे। तो पहला इसमें मौखिक गतिविधि भी हो सकती है, लेकिन कारगर गतिविधि जो है सामग्री आधारित गतिविधि ही है, तो तीसरा ऑप्शन सही है। शिक्षण योजना से पढ़ाने का क्या फ़ायदा है? तो बच कक्षा का माहौल रुचकर होता है, बच्चे निर्धारित लर्निंग आउटकम हासिल कर लेते हैं और सीखने सिखाने की प्रक्रिया योजनाबद्ध तरीके से चलती है। तो इसमें सारे ऑप्शन सही हैं, फोर्थ ऑप्शन सही है ये सभी। ध्यानाकर्षण मॉड्यूल में दी गई शिक्षण तकनीकियों की संख्या कितनी है? तो वो अठारह है, तीसरा ऑप्शन सही है इसमें। ध्यानाकर्षण मॉड्यूल में चर्चा की गई है, क्या क्या की गई है? तो ये अठारह शिक्षण तकनीक बताई गई हैं, प्रारंभिक आकलन प्रपत्र बनाने के तरीके भी बताए गए हैं, लर्निंग गैप्स भी बताए गए हैं, तो इसमें फोर्थ ऑप्शन सही है। शिक्षक प्रदर्शन मानक और सूचक की चार श्रेणियों में सम्मिलित नहीं है, तो क्या सम्मिलित नहीं है? संस्कृत शिक्षण, तीसरा ऑप्शन सही नहीं है। आकर्षक स्कूल परिसर, शिक्षण कौशल एवं योजनाएं, पुस्तकालय आदि से संबंधित जानकारी किस मॉड्यूल से मिलती है? तो वो मिलती है शिक्षण संग्रह से। विभाग द्वारा कुल कितनी आधारशिला संदर्शिकाएं विकसित की गई हैं? तो वो छह की गई हैं, तीन भाषा की, तीन गणित की, कक्षा एक, दो, तीन के लिए। कॉन्सेप्ट मैपिंग क्या है? कॉन्सेप्ट मैपिंग है पाठ्यक्रम के बिंदुओं का ग्राफिक निरूपण, पहला ऑप्शन सही है इसमें। आकलन प्रपत्र निर्माण हेतु तो कुछ नमूने किस मॉड्यूल में दिए गए हैं? तो वो ध्यानाकर्षण मॉड्यूल में दिए गए हैं। मौखिक अभिव्यक्ति के मुख्य तत्व हैं सुनी गई बातों पर रेस्पॉन्स देना, अपने अवलोकन व दैनिक अनुभव साझा करना, सुनी गई बातों को अपने शब्दों में व्यक्त करना, तो ये सभी ऑप्शन सही है। गतिविधि निर्माण के प्रमुख चरण कौन से हैं? तो वो है E R A C, experience, reflection, application and consolidation, E R A C. यदि कोई शिक्षक कक्षा शिक्षण के दौरान बच्चों को बातें ध्यानपूर्वक सुनता है, उनके अच्छे कार्यों की सराहना करता है, उनका नियमित आकलन करता है, तो वो क्या कर रहा है? प्रभावी शिक्षण। दूसरा ऑप्शन सही है इसमें। प्रातःकालीन सभा का समय मॉड्यूल के अनुसार कितना है? देखिए प्रातःकालीन सभा का समय तीस मिनट है, तो इसमें उनतीस मिनट बावन सेकंड, तीसरा ऑप्शन ही सबसे सटीक बनता है। एक अच्छे शिक्षक द्वारा अपनी शिक्षण प्रक्रिया में शामिल किया जाता है तो सतत आकलन, समस्या पर चिंतन, समय रहते समस्या का निस्तारण, इसका चौथा ऑप्शन सही है। शिक्षक डायरी क्या है? तो शिक्षक डायरी है स्व मार्गदर्शिका, तीसरा ऑप्शन सही है। प्रभावी शिक्षण की सीढ़ी के बारे में किस मॉड्यूल से जानकारी प्राप्त की जा सकती है? तो प्रभावी शिक्षण बांडुरा की किताब है, उस उसमें ए से लेके जेड तक प्रभावी शिक्षण की तकनीक बताई गई है, तो वो है आपके शिक्षण संग्रह में। इसका तीसरा ऑप्शन सही है। निम्न में से किसके द्वारा शिक्षक समझ सकते हैं कि वह शिक्षण कार्य में कितना सफल हो पा रहे हैं? तो वो मूल्यांकन के द्वारा ही समझ सकते हैं, तो इसमें पहला ऑप्शन सही है। फाउंडेशन लर्निंग के लिए विकसित मॉड्यूल कौन सा है? तो फाउंडेशन लर्निंग के लिए आधारशिला है। तो ये आपके सारे ऑप्शन, सारे क्वेश्चंस के ऑप्शंस हो गए। अब देखिए, ये खाली चित्रकूट जनपद के लिए ही नहीं है, अगर आप किसी भी जनपद में हैं तो वहाँ पे भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और आपके लिए लाभकारी हो सकते हैं। तो इन क्वेश्चंस को आप याद कर लीजिए, देख लीजिए, नोट्स बना लीजिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दिखा दबा लीजिए, जिससे आपको समय पर अपडेट मिलते रहें। Thanks for watching.